Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बना रहे हैं आलू के पापड़। आलू के पापड़ बनाने के लिए मैंने दो आलू छीलकर साफ़ करके ले लिए हैं और इन आलूओं को बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेंगे और एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डालेंगे और एक बड़ा चम्मच पानी डालकर इनको ग्राइंड कर लेंगे। अब इस बैटर को एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जितने आलू हमने लिए हैं उससे दुगनी मात्रा में पानी डालेंगे। दो आलू लिए हैं तो चार कप पानी डालेंगे और इसे गैस पर रखेंगे और यहाँ आधा चम्मच काली मिर्च डालेंगे और आधा चम्मच सेंधा नमक और एक चम्मच जीरा, क्योंकि हम इन्हें व्रत के लिए बना रहे हैं। आप चाहो तो हरी मिर्च या लाल मिर्च भी डाल सकते हो। और इसे इस तरह से चलाते रहेंगे और उबाल आने तक हमें इस तरह से चलाना है और उबाल आने के बाद मीडियम फ्लेम कर देना है और इसे पंद्रह बीस मिनट तक चलाते रहना है। अभी और भी गाढ़ा होगा तो ये अभी ज़्यादा गाढ़ा है तो हम इसमें एक कप पानी और डाल देते हैं। बैटर की कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए कि हम अगर पापड़ फैलाते हैं तो वो बिखरे ना, एक जगह पर जम जाए। तो इस तरह से ये बैटर रेडी हो गया है। इसमें कुल समय पंद्रह बीस मिनट लगता है उबालते हुए। पहले हाई फ्लेम पर उबालेंगे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पर पंद्रह बीस मिनट तक टोटली टाइम लगेगा। तो इस तरह से बैटर रेडी हो गया है। अब इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं और ठंडा हो गया है तो अब हम एक प्लास्टिक सीट लेंगे और उस पर इस तरह से एक बड़ा चम्मच ये बैटर फैला लेंगे और इस तरह से हल्के से फैलाएँगे और सभी पापड़ इस तरह से फैला लेंगे। और इसको सूखने के लिए दो दिन का समय लगता है। अगर धूप अच्छी है तो दो दिन में पूरी तरह सूख जाते हैं। और यदि आपको पूरी गोल शेप देनी है तो किसी चूड़ी का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये हमारे पापड़ दो दिन की धूप के बाद बिल्कुल बढ़िया सूखे हैं और एकदम बढ़िया बने हैं। तो अब इन्हें हम तल लेते हैं। तो तेल गरम कर लिया है मैंने और बिल्कुल लो फ्लेम रखा है और डालते ही तुरंत पापड़ बन जाता है, एकदम सिक जाता है। तो इस तरह से ही आलू के पापड़ रेडी हो गए हैं और इन्हें हम व्रत में खा सकते हैं आराम से। और यदि आप वैसे बनाते हो, लाल मिर्च डाल सकते हो। तो हमारे पापड़ रेडी हो चुके हैं।
दो आलू से पचास पापड़ रेडी हो चुके हैं। आलू मैंने मीडियम आकार के लिए थे, बड़े आलू नहीं थे। अगर बड़े होते तो सौ पापड़ भी तैयार हो सकते हैं। और हमारे पापड़ बिल्कुल क्रंची बने हैं, स्वादिष्ट और क्रंची बिल्कुल। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ।